राधे, हरे कृष्णा, कैसे हो आप सभी लोग? आशा करती हूँ आप सभी मंगल में हो गए, स्वस्थ हो गए, अच्छे हो गए अच्छा नए साल की तैयारी हो गई। वैसे तो मैं आपको बता दूं, ये हमारा नववर्ष नहीं है, ये अंग्रेजों का नववर्ष है। मेरे लिए और केवल साल कैलेंडर के हिसाब से बदला है। मेरा रियल साल तो तब बदलेगा जब अप्रैल के चैत महीने में नया साल आएगा। तो अगर आप नए साल की शुरुआत श्रीधाम वृंदावन से करना चाहते हो तो मैं पहले ही एक वीडियो बना चुकी हूँ कि आपको क्या क्या सावधानियां बरतनी है। आज मैं उसका सेकंड पार्ट लेके आई हूँ। ये मैं पहले ही बता चुकी हूँ कि बिहारी जी के मंदिर में बहुत भीड़ होती है, तो कृपया करके उसको अवॉइड कीजिए। वो अगर आपने वीडियो नहीं देखी है तो मैं एंड ऑफ स्क्रीन पे या फिर सजेस्ट वीडियो में उसका लिंक लगा दूंगी। आज मैं इसका सेकंड पार्ट आपको बताने वाली हूँ कि अगर आप नए साल पर हैप्पी न्यू ईयर पर श्रीधाम वृंदावन जा रहे हैं तो ये काम अवश्य कीजिएगा। एक काम कि अगर आप अपनी गाड़ी से जा रहे हैं तो गाड़ी से जाना अवॉइड कीजिए, क्योंकि गाड़ी की जो पार्किंग है वो बहुत दूर खड़ी कर देते हैं, क्योंकि उस समय पे अनगिनत भीड़ होती है। तो गाड़ी की पार्किंग ऑलमोस्ट सारी फुल हो चुकी होती है। गाड़ी वृंदावन में अलाउ नहीं करते हैं पुलिस वाले, और बहुत दूर आपको गाड़ी खड़ी करनी पड़ती है, फिर आपको टमटम या ऑटो रिक्शा का सहारा लेना पड़ता है और उसके बाद ही जाना पड़ता है। तो अवॉइड कीजिए कि आप गाड़ी से आएँ। If in case अगर आप गाड़ी से ही आ रहे हैं, आपका प्लान है कि आप गाड़ी से ही आ रहे हैं, तो फिर आप के घर पे जो भी पुराने वस्त्र हैं, जो भी पुराने जूते चप्पल हैं, कृपया करके उनको धो लीजिए। धोने के बाद थोड़ा सा नींबू डाल के उनको पानी में और निकाल दीजिए। उसके बाद सुखा के प्रेस करके तय करके रख लीजिए और उनको अपने साथ ज़रूर और ज़रूर लेके आइए। अटल्ला चुंगी पे आने के बाद आप किसी से पूछिएगा कि बाबा नीम करोली का आश्रम कहाँ पे है। बाबा नीम करोली के आश्रम के पीछे बाबा नीम करोली की गौशाला है, गाय की गौशाला है। वहाँ पे बहुत सारे गरीब बच्चे और गरीब लोग हैं, बहुत सारे हेल्पी लोग हैं, नीडी लोग हैं, उनको ये वस्त्र और कपड़े अवश्य दीजिए। अब आप कहोगे कि दीदी पुराने कपड़े दान नहीं करते हैं, बहुत सारे ज्ञानी लोग आएंगे और बोलेंगे। देखिए, मैं खुद वहाँ पे कम से कम आठ से दस बार कपड़े डोनेट करके आई हूँ। मेरे घर से बहुत पास पड़ता है वृंदावन में, श्रीधाम वृंदावन में जो मेरा घर है उससे बहुत ज़्यादा पास बाबा नीम करोली का मंदिर पड़ता है। उन लोगों के पास जब मैं वहाँ की गौशाला में जाती हूँ तो मैंने वहाँ पे खुद ही फील किया है, वो लोग बहुत ही नीडी हैं। जो वहाँ पे गाय की सेवा करते हैं वो बहुत ही ज़्यादा नीडी हैं। और नथिंग टू समथिंग, अगर उनके पास कुछ भी कपड़े नहीं है तो पुराने ही सही। जिसको भूख लगी होती है वो ये नहीं कहता कि पनीर ही मिल जाए मुझे, रोटी अगर जिसको भूख लगी है वो उसको चटनी के साथ भी रोटी मिल जाएगी ना, तो वो बड़े प्यार से खा लेगा। वो लोग बहुत ही नीडी हैं। आप प्लीज़ अपने पुराने कपड़े उसमें से कुछ नए भी जोड़ सकते हैं। जो वहाँ पे गौशाला की देख रेख करते हैं, वहाँ के जो लेडीज़ भी हैं, कुछ जेंट्स भी हैं, अगर आपके पास लेडीज़ों के लिए कुछ साड़ी सूट भी निकल जाए तो उसको भी आप प्रेस करके आयरन करके रख लीजिए। एड्रेस दोबारा से नोट कर लीजिए, अटल्ला चुंगी, बाबा नीम करोली की गौशाला, बाबा नीम करोली की गौशाला। ये मेरे को उन लोगों ने <clears throat> आज से आज से दो साल पहले मुझसे वहाँ पे जो बाबा नीम करोली के जो इस समय सेवक हैं, उन्होंने मुझसे ये बात बोली थी, क्योंकि मैं नित्य बाबा बिहारी जी के मंदिर में जाने के बाद बाबा नीम करोली जाती थी, बाबा नीम करोली के समाधि स्थल में जाती थी। तो उन्होंने मुझसे बोला कि आपके पास कुछ पुराने कपड़े हैं तो हमारे पीछे जो गौशाला है और गौशाला की जो सेवक है उनके बच्चों को ज़रूरत है, आप दे प्लीज़ दे दीजिएगा। तो मैं एक बार गई, मैंने जाके देखा उनको सच्ची में नीड है, तो आप लोग प्लीज़ ज़रूर और ज़रूर लेके आइएगा। और अगर आप श्रीधाम वृंदावन जा रहे हैं, अगर श्रीधाम वृंदावन जा रहे हैं तो आप दोपहर का जो समय है, सर्दी का मौसम है, दोपहर का समय आप परिक्रमा के लिए सिलेक्ट कीजिएगा। जब सारे मंदिर बंद हो जाते हैं उसमें आप नंगे पैर धूप निकल रही होगी, श्रीधाम वृंदावन की परिक्रमा कीजिए और परिक्रमा करके आनंद लीजिए। अगर आप किसी गौशाला में जाते हैं श्रीधाम वृंदावन की, जैसे कि बाबा नीम करौली की गौशाला हो गई या फिर आपकी कोई भी गौशाला में जाते हैं, तो आप वहाँ की गौशाला की मिट्टी जरूर और जरूर लेके आइएगा। ब्रज रज अगर आप जा रहे हैं तो ब्रज रज लाने की बहुत ज़्यादा कोशिश कीजिएगा। अगर आप परिक्रमा करने में असमर्थ हैं, नए साल पे आप जा रहे हैं, आप गोवर्धन की परिक्रमा भी नहीं कर सकते, आप बरसाने की भी परिक्रमा नहीं कर सकते हैं, आप वृंदावन की भी परिक्रमा नहीं कर सकते, तो फिर आपको मैं तो फिर आप राधा दामोदर के मंदिर जरूर जाइएगा और दामोदर जी की चार परिक्रमा अवश्य कीजिएगा। ऐसे बोलते हैं कि वहाँ पे भगवान के चरणों के निशान है, भगवान की लाठी के निशान है, वहाँ पे भगवान की चार ऐसी चीजें हैं, वहाँ पे भगवान की बांसुरी के निशान आज भी मौजूद है। अगर आप चाहोगे तो मैं कभी उनकी कथा भी आप लोगों को सुनाऊंगी। उस मंदिर की चार परिक्रमा करने पर संपूर्ण गोवर्धन की परिक्रमा का फल मिलता है। तो आप लोग जब भी जाओ, अगर आपके पास परिक्रमा का समय है तो परिक्रमा करो। इफ इन केस आपके पास परिक्रमा का समय नहीं है तो आप राधा दामोदर जी के मंदिर, दामोदर जी के मंदिर जरूर और जरूर जाइए और दामोदर जी की चार परिक्रमा अवश्य कीजिए। आप जा रहे हो इस मौसम में, आप कहोगे कि दीदी इस मौसम में तो लस्सी हम पी नहीं सकते, लस्सी मिलेगी भी कम, बहुत कम मिलेगी इस मौसम में लस्सी। वृंदावन जाओ और दूध और दही का सेवन ना करो तो मेरे को ऐसा लगता है कि वृंदावन जाना इनकम्प्लीट है। अगर आप हैप्पी न्यू ईयर पे जा रहे हो तो दूध और दही का सेवन आपको अवश्य और अवश्य करना है, क्योंकि हमारे बांके बिहारी, हमारे कन्हैया जी को दूध दही बहुत ज़्यादा भाता था। बांके बिहारी जी मंदिर आप एक तारीख को अवॉइड कीजिए जाना। अगर आपके साथ बच्चे हैं या फिर आपकी उम्र साठ साल से ऊपर है, आप बांके बिहारी जी के मंदिर की जगह राधा वल्लभ जा सकते हैं, राधा माधव जा सकते हैं, निधिवन जा सकते हैं, आप गोपेश्वर महादेव जा सकते हैं। कात्यायनी माता के मंदिर जरूर जाइए अगर आप श्रीधाम वृंदावन जा रहे हैं, क्योंकि कात्यायनी जो माता है वो श्रीधाम वृंदावन की देवी है। तो बांके बिहारी जी पे बहुत भीड़ होती है, तो आप किसी भी प्रकार की कोई भी ज्वेलरी पहन के ना जाए, ना गोल्ड ना आर्टिफिशियल। आर्टिफिशियल भी अगर जब भीड़ में वो खींचेगी तो आपके कान फाड़ देगी, उसका आपको डर रहता है। इस बात की पूरी की पूरी पूरी इस बात की संपूर्ण जानकारी मैं आप लोगों को दे चुकी हूँ।
बाकी अगर आप नए साल पे श्री धाम वृंदावन जा रहे हैं तो अपने कपड़ों का पूरा इंतजाम करके जाइए। ये नहीं कि भैया श्री धाम वृंदावन में ठंड नहीं होगी। श्री धाम वृंदावन में नए साल पे जो कभी कभी टेम्परेचर माइनस में भी चला जाता है, बहुत ज़्यादा टेम्परेचर कभी कभी ऐसा होता है टू वन भी चला जाता है रात्रि का टेम्परेचर। तो अगर आप रात्रि को रुकने का इंतजाम कर रहे हैं तो अपने सब या तो आप होटल में रुकिए तो होटल में वो लोग कुछ ना कुछ कंबल प्रोवाइड करा देंगे। If in case अगर आप अपनी गाड़ी से जा रहे हैं तो अपने गर्म कपड़ों की व्यवस्था करके आपको स्वतः ही चलना पड़ेगा। इस बात का आपको विशेष और विशेष ध्यान देना है। बिहारी जी से संबंधित मेरी, अगर आप वृंदावन जा रहे हो तो वृंदावन से संबंधित ये वीडियो थी। और अगर आप बरसाने जा रहे हो तो बरसाने में भी दो रास्ते हैं, एक एक आपका सीढ़ी वाला रास्ता है, एक आपका पैदल रास्ता है। अगर आप सीढ़ी वाले रास्ते से जाते हो, अगर आप यंग हो, आपके पैरों में सामर्थ्य है, तो मैं प्रेफर करूंगी कि आप सीढ़ी वाले रास्ते से जाइए, क्योंकि कहते हैं कि उसमें तीन सौ पैंसठ सीढ़ियां हैं। राधा रानी के मंदिर में तीन सौ पैंसठ सीढ़ियां हैं और हर सीढ़ी आपका एक एक दिन का पाप है वो छीण कर देती है। अगर आप में इतना सामर्थ्य नहीं है कि आप पैदल जा पाएँ तो वहाँ पे एक रास्ता और भी है, यहाँ पे आप गाड़ी से भी जा सकते हो, राधा रानी के मंदिर में भी पहुँच सकते हो। राधा रानी के मंदिर से ही थोड़ा सा आगे चल के दूसरा मंदिर है, आप राधा रानी की बरसाने की परिक्रमा भी कर सकते हैं। और राधा रानी के मंदिर में भी बहुत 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 ज़्यादा भीड़ रहती है happy new year वाले दिन, नए साल वाले दिन। दो जगह ऐसे हैं यहाँ पे नए साल वाले दिन बहुत भीड़ लगेगी। तो मैं नए साल वाले दिन, अगर आपके साथ बच्चे हैं और अगर आप वृद्ध अवस्था में, तो इन दो जगहों पर जाने की मैं मनाही करती हूँ। एक बांके बिहारी जी का मंदिर और दूसरा राधा रानी के मंदिर। बाकी राधा वल्लभ, राधा माधव, राधा नंद, गोपेश्वर महादेव, रमन रीति, इन सब जगहों पे आप जा सकते हैं, क्योंकि भगवान के रूप अनेक हैं और भगवान एक है। मैं आपकी आप लोग मेरे अपने हो, इसलिए मैं आप लोगों को बता रही हूँ कि आप भीड़ में ना फंस जाओ। बहुत सारी चीज़ें आप लोगों के साथ हो सकती हैं, तो भीड़ में ना फंस जाओ, इसलिए मैंने आप लोगों के लिए वीडियो बनाई है। तो इसका ये सेकंड पार्ट है कि अगर आप हैप्पी न्यू ईयर पर श्रीधाम वृंदावन जा रहे हैं तो आपको क्या क्या सावधानियां बरतनी चाहिए। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो आप अपना यूट्यूब चैनल Hari Bol को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत। राधे राधे, जय श्री कृष्णा, Hari Bol.